अभी हम बाइसेक्टिंग मेथड के अनुसार कैसे कैलकुलेटर में एक क्वेश्चन को सॉल्व किए उसकी तरफ नज़र दीजिए। ये क्वेश्चन नंबर वन को आप स्क्रीनशॉट करके अपने नोट में लिख दीजिए। उसको लिखने के बाद ये सॉल्विंग बाय बाइसेक्टिंग मेथड का कुछ फार्मूला है। क्वेश्चन नंबर वन के स्टेप वन और स्टेप टू दिया गया है, उसको भी उसको भी अपने मोबाइल से स्क्रीनशॉट करके स्टेप वन और स्टेप टू लिख दीजिए। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कैसे कैलकुलेटर में किया जाता है, बाइसेक्टिंग मेथड को सॉल्यूशन किया जाता है। अभी देखिए, बाइसेक्टिंग में tan x plus tan h x equal to f of x question दिया गया है। नाउ हम इसे कैसे सॉल्व करें। नाउ ले <clears throat> एफ ऑफ जीरो का वैल्यू निकाले, एफ ऑफ वन का वैल्यू निकाले, एफ ऑफ टू का वैल्यू निकाले। हम <clears throat> उसे फास्ट क्या कर ले, स्टोर कर ले। कैसे, zero shift R C L A S C, one shift R C L B S C, two shift R C L C S C, three shift R C L D S C, ऐसे स्टोर करें वो। उसके बाद उसको लिखे tan tan alpha A plus hyperbolic का साइन ये है हाइपरबोलिक, उससे क्या गिवन दिया है टैन एच। उसके बाद थ्री दबा दे, अल्फा ए इक्वल टू उसका वैल्यू निकल गया, देखिए यहाँ जीरो निकल गया है, जीरो। तो एफ ऑफ जीरो का वैल्यू क्या हो गया, जीरो। उसके बाद alpha B, alpha B is equal to two point three one हो गया, टू पॉइंट थ्री वन ये ग्रेटर देन जीरो निकल गया। उसके बाद सी निकल गया, अल्फा सी, अल्फा सी ये minus one point two two निकल गया, minus one point two two less than zero, so root lies between one two. अभी जान गए। अभी हम ए जीरो को वन लेकर ए में स्टोर करेंगे, स्टोर ऑन ए, इसको बी जीरो का वैल्यू टू लेकर यहाँ से टू लेकर उसको हम बी में स्टोर करेंगे। उसके बाद एम के निकाल लेंगे। एम के का वैल्यू क्या है, A plus B divided by two, हमने पिछले वीडियो में दिया है। तो कैसे निकाले, one shift R C L A S C, two shift R C L B S C हो गया। उसके बाद क्या लिखें, alpha A plus alpha B Divided by two equal to कितने, कितना निकल गया? 1.5 1.5 निकल गया। देखते हैं 1.5 उसको हम किसमें स्टोर करेंगे? सी में। Shift R C L C S C. उसके बाद निकलेंगे F A K minus one F M K means इसका एफ में वैल्यू पुट कर, इसका एफ में वैल्यू पुट कर। क्या करेंगे अभी? Tan alpha A plus hyperbolic का साइन, उसके बाद three alpha A is equal to कितना निकला? 2.31। उसको हम स्टोर कर दे डी में ए सी। उसके बाद क्या निकालेंगे? अपर स्पेस, यहाँ एम के का वैल्यू, सो सी है हमारा एम के, यहाँ C alpha C equal to कितना निकल गया? ये है, उसको हम स्टोर करेंगे ई में। उसके बाद alpha D into alpha E निकालेंगे। यहाँ दिया है ना एफ ए, ये यहाँ है, ये डी का वैल्यू है, ये ई का वैल्यू है। उसको हम सॉल्व करेंगे, डी और ई इक्वल टू कितना आ गया? 34, जो ग्रेटर देन जीरो है। ग्रेटर देन जीरो से क्या होता है? ये ग्रेटर देन जीरो होगा तो क्या होगा? ये होगा। ये फार्मूला को याद कर लो, ये होगा। अभी क्या करेंगे, उसको एसी दबा देंगे, एसी, ये क्लोज नहीं करेंगे, एसी दबा देंगे, एसी। उसके बाद क्या करेंगे, store on 1.5, 1.5 shift R C L A S C two shift R C L B S C. हम इधर 1.5 लिए क्योंकि हमारा वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आया है। इधर 1.5 लिखेंगे, इधर टू ही टू ही रहेगा, इधर ये आया है क्योंकि ये हमारा ग्रेटर देन जीरो है। उसके बाद ये क्या आएगा, देखिए upper space one two three four five six seven eight nine, हमारा वैल्यू ये है एम के का वैल्यू, इसलिए हम इसको टाइप करके इक्वल टू साइन दबा दे, 1.75 हो गया, इसको लिख दे 1.75। उसके बाद उसको कहाँ पे स्टोर किया है? Store on shift R C L C S C. उसके बाद डायल कर दे फार्मूला तक, हमारा फार्मूला ये निकालना है। उसके बाद उसका वैल्यू क्या हो गया? पंद्रह point zero zero seven five. उसको स्टोर करेंगे डी में, एस सी कर दिया। उसके बाद फिर से <clears throat> इसके वैल्यू निकालना है, इसका वैल्यू हो गया minus three, shift store on E S C. उसके बाद फिर से जाइए, इतना जोर जोर से भी दबा कर फार्मूला टाइप करना चाहिए क्योंकि एग्जाम में इतने समय नहीं है करने के लिए। इज इक्वल टू हो गया माइनस सिक्सटी पॉइंट एट, उसका वैल्यू क्या हो गया? Less than zero. सो इधर क्या हुआ ना, वन पॉइंट फाइव रहेगा। इसके अनुयायी, इसके अनुयायी क्या हो गया? वन पॉइंट फाइव रहेगा। ये टू का वैल्यू वन पॉइंट सेवन फाइव आएगा, तो वन पॉइंट सेवन फाइव हुआ। यह क्या होगा, उस, उसको ऐसी दबाकर दबा दे आंसर। यह A plus B by two is equal to one point seven five फिर से आया। ऐसे स्टोर करके ले जाओ। उसके बाद क्या आएगा, जब ही हमारा यहाँ one point five seven, one point five seven ऐसा आया कि नहीं, आइट्रेशन डबल आइट्रेशन फाइव सेवन यहाँ राइट है, फाइव सेवन यहाँ है, पर यहाँ फाइव पॉइंट सिक्स है, फाइव पॉइंट नाइन है। सो हम थ्री आइट्रेशन तक लगे, इसलिए वन पॉइंट फाइव सेवन जीरो ये हमारा आंसर है। Hence the root of correct to two decimal places be 1.57 if given two decimal places. If given three decimal places, you continue the process. 1.570 यह फार्मूला है, याद कर लो, यही फार्मूला है हमारा गणित का। Thank you.